तो गाइज आज का मेरा टॉपिक है अनाटॉमिकल स्नब बॉक्स तो अनाटॉमिकल स्नब बॉक्स में क्या आता है हम देखेंगे तो सबसे पहले हम इसका इंट्रोड़क्टरी पॉइंट से देखेंगे तो यह एक ट्रागुलर डिप्रेशन है जो कि लाटरल साइड में होता है व्रिस्ट के यह कब दिखता है जब थम अग्सटेंड पोजिशन में थम ऐसी दिखता है और ऐसी अगर हम करे तो अनाटॉमिकल स्नब बॉक्स हमें इधर यहाँ पर इधिली दिख जाएंगा यह है जो है वह है अनाटॉमिकल स्नब बॉक्स तो देखती है इसके डाइग्राम कैसी है तो यह है हमारी अनाटॉमिकल स्नब बॉक्स की डाइग्राम यह वाली तो देखेंगे इसके कंटेंट्स क्या है तो सबसे पहले आती है हमारी र एक्स्तेंसरपो से यह वाली मस्ल्स है रेडियल से यह जो मसल्ले वो है extensor, policies, longest तो यह वाली जो मसले वह है extensor, processes longest तो यह है हमारा anatomical snuvbox ये डागराम है anatomical snupbox की उसके बाद हम लेखेंगे बॉन्डरी आप डागरां से relate कर सकते है जो आपने figure बनाई है उससे तो देखते है बउन्डरी में आते हैं tendon, abductor policies longest, tendon किसका abductor policies longest का और extensor policies bravis का, posteriorly tendon of extensor policies longest और posteriorly किसका tendon extensor policies longest, above it is limited by styloid process of radius तो above इसके boundary जो हे वह styloid process and floor is formed by and floor is formed by scapoid and trapezium तो उसके बाद हम देखेंगे contents तो anatomical snub box के content क्या है तो सबसे पर लाता है radial artery, next पर लाता है superficial branch of radial nerve and cephalicone तो यह हो गया हमारे contents तो और यह हो गया हमारा anatomical snub box